नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, अब खुश हो जाओ और मिठाई बांटो। जी हां दोस्तों, अब आपकी जीवन में वह खुशखबरी आने वाली है जो कि दोस्तों आप कभी सपने में भी नहीं सोचे होंगे। जी हां दोस्तों, आने वाली 24 घंटे के अंदर में आपकी किस्मत में इतना पैसा आएगा कि दोस्तों आप संभाल नहीं पाओगे। अब आपकी किस्मत में लग गई बड़ी लॉटरी। जी हां दोस्तों, 500 नोटों की मोटी मोटी बंडल आपको मिलने वाले हैं। दोस्तों, अपने पिछले समय में बहुत ही कष्ट झेले थे, बहुत ही परेशानी का सामना किए थे, आपने बहुत ही मेहनत की थी। दोस्तों, उनका फल आपको नहीं मिला था, आपके कर्मों का फल नहीं मिला था। और दोस्तों, आप सोचते थे कि अब हमारे किस्मत कभी नहीं बदल सकती, भगवान ने हमारी विनती नहीं सुन रही है, हमारे कर्मों का फल नहीं दे रहे हैं, हम ऐसे ऐसे मेहनत कर रहे हैं, भगवान से हम इतना गिनती कर रहे हैं, उनका फल हमको नहीं मिल पा रहा है। आप बहुत ही अपने जिंदगी से परेशान हो गए थे, इन गरीबों से आप परेशान हो चुके थे, जिसके चलते अब आप अपना जीवन नष्ट करने पर तुल चुके थे। लेकिन दोस्तों, एक कहावत है कि जब भी भगवान देते हैं तो छप्पर फाड़ के देते हैं। जी हां दोस्तों, भगवान हर एक व्यक्ति को पहले परीक्षा लेता है और भगवान परीक्षा लेते लेते थोड़ा सा समय जरूर लेता है और उसे समय के अंदर ही आप इधर नहीं रख पाए। आपने सोचा कि कब हमें मेरा कर्मों का फल मिलेगा, लेकिन दोस्तों अब देर नहीं, अब आपके कर्मों का पिटारा अब आपका भयानक रूप से खुलने वाला है। आपको करोड़ों की लॉटरी लगने वाले हैं। आपकी कुंडली में ऐसे ग्रहों का योग, ऐसे ग्रहण में शुभ निर्माण हुआ है, धन योग का निर्माण हुआ है कि दोस्तों अब आपको करोड़ों की लॉटरी लगने वाले हैं। भगवान अब आपकी विनती को सुन लिए है, आपकी पुकार को सुन लिए हैं। अब आपसे जलने वाले दुश्मन भी कहेंगे कि वाह, किस्मत हो तो ऐसी। अब आपके सारे दुश्मन एक एक करके आपके पैरों में गिर पड़ेंगे। आपको जो भी पिछले समय में परेशानी दिए थे, आपको सताए थे दोस्तों, उनको अब सबक सिखाने का दिन आ गया। अब आप खुद अपनी किस्मत की रेखा अपने हाथों से बदलेंगे। आपके जीवन में बंगला, गाड़ी, धन, दौलत, प्यार सब कुछ मिलने वाला है। लेकिन दोस्तों ध्यान रहे, आपको जो लॉटरी लगा है दोस्तों, सिर्फ आपकी कर्मों का फल है, आपकी मेहनत का फल है। तो दोस्तों ये जो आपको खुशखबरी मिलेगी दोस्तों, कहीं पर भी ढिंडोरा मत पीटना। आप अकेले और शांत होकर इस वीडियो को देखना। और दोस्तों जो भी राज की बात इस वीडियो में हम आप सभी को बताएंगे दोस्तों, किसी के कानों कान खबर मत होने देना, वरना दोस्तों वह खुशखबरी आपके जीवन में आने से पहले ही आपका दुश्मन छीन लेगा, आपका वह सपना चूर चूर कर देगा जो दोस्तों आपको काफी सालों बाद मिलने वाले हैं। वह ऐसे उपाय ढूंढ लेंगे जो कि दोस्तों आपको खुशखबरी को अपने हाथ में नहीं ले पाएंगे। इसीलिए दोस्तों हम आपसे एक बार और कह देते हैं कि यह जो खुशखबरी आप सभी को मिलेंगे दोस्तों, इसे एकदम गुप्त रखना, क्योंकि दोस्तों आपका जलने वाले दुश्मन एक नहीं बल्कि अनेक है, और वह दुश्मन आपको जब कामयाब देखेंगे तो दोस्तों उनकी पूरी शरीर में आग लग जाएंगे। वह ऐसे ऐसे उपाय ढूंढने लगेंगे आपको गड्ढे में गिराने के लिए, आपको तकलीफ पहुंचाने के लिए, ऐसे ऐसे गलत रास्ते पर आपको चलना सिखाएंगे कि दोस्तों खुद अब खुद आप बड़ी से बड़ी खाई में गिर जाएंगे। इसीलिए दोस्तों किसी के बातों में ना आए और अपने दिमाग से काम लें। दोस्तों आप बहुत ही सीधे साधे इंसान हैं, किसी का दिल दुखाना आपको नहीं आता है। आप दूसरों की खुशी को देखकर अपनी खुशी फरमाते हैं, दूसरों को दुख आप नहीं देख पाते हैं, और आपको जो भी लोग बोलते हैं उनके बातों में आप तुरंत आ जाते हैं, उनके बहकावे में आप लग जाते हैं, और इन्हीं का कारण से दोस्तों आप अभी तक पीछे रह जाते हैं, आप कामयाब नहीं हो पाए हैं। जी हां दोस्तों, और यह सब कब होगा? जब आप करेंगे ये तीन जरूरी काम। दोस्तों हम गारंटी लेते हैं कि आपको अब तक इन तीन कामों के बारे में किसी ने बताया नहीं है, नहीं तो आपके जीवन में दुख तकलीफ पैसे को लेकर कभी होती ही नहीं दिखा। दोस्तों हम आपको बता दें कि तीन कार्यों का प्रभाव इतना प्रबल है, इतना प्रबल है कि जो इंसान नियमित तौर पर अपने जीवन में इन तीन कामों को करता रहता है, उसे अमीर बनने से दुनिया की कोई ताकत रोक नहीं सकती है। वह अपने भाग्य का निर्माता स्वयं बन जाता है, क्योंकि ईश्वर की शुद्ध सकारात्मक ऊर्जा उसे प्राप्त हो जाती है, या यूं कहें कि ईश्वर का आशीर्वाद उसे प्राप्त हो जाता, फिर उसका भाग्य निर्माण स्वयं भगवान करते हैं। जी हां दोस्तों, अब ऐसी स्थिति को प्राप्त करना आसान नहीं है, यह कोई छोटी बात नहीं है। यह एक बहुत ही अद्भुत और सकारात्मक स्थिति है कि जब आप जो भी कार्य करेंगे आप सफल होंगे। आप मिट्टी में भी हाथ लगाएंगे तो वह सोना बन जाएगी। तो ऐसी स्थिति को प्राप्त करने के लिए दोस्तों प्रयास तो आपको ही करने होंगे। हम तो केवल आपका मार्गदर्शन करेंगे और आपको सबसे बेहतरीन से बेहतरीन ज्ञान देने की पूरी कोशिश करेंगे, ताकि आपका जीवन किसी भी प्रकार से पहले आपके जीवन में सुंदरता आए, आपका जीवन मधुर बने। जी हां दोस्तों, और आज के इस वीडियो में जो भी जानकारी हम आपको देने जा रहे हैं, उस जानकारी का पूर्ण रूप से ज्योतिषियों और शास्त्रीय प्रमाण है। हमारे शास्त्रों में इन बातों के बारे में विस्तार से वर्णन देखने के लिए मिलता है, लेकिन लोग आजकल की भागदौड़ भरी जिंदगी में इन सब जरूरी बातों को भूल चुके हैं। प्राचीन काल में हमारे पुर के पूर्वज आपके बारे में अच्छी तरह से जानते थे, तो वे कभी भी दुखी जीवन नहीं जीते थे। हाँ, हो सकता है कि उनके पास धन दौलत थोड़ी कम रहती थी, लेकिन सुख और शांति बहुत अधिक होती थी। उनका जीवन संतुष्टि से भरा हुआ था, ईश्वर से जुड़ा हुआ था। अब उन्हें संतोष प्राप्त हुआ।
ईश्वर से जुड़ाव प्राप्त हुआ, क्योंकि उनकी वही कामना थी। लेकिन आज के युग में भागदौड़ भरे जीवन में इंसान की जरूरत है पैसे से ही पूरी होती है, यानी जितना अधिक धन होगा उतना ही जीवन में शांति और सुकून होगा। कम से कम सुविधाएं तो जीवन में जुड़े ही जाती हैं, जीवन का आनंद नहीं लगता है। तो ऐसे में यदि आप इन तीन कार्यों को पैसे को ध्यान में रखकर करेंगे तो आपके जीवन में धन का आगमन होगा। ऐसा बढ़ता ही जाएगा और आप अपने हर एक काम में, हर एक व्यापार में उन्नति करते ही जाएंगे, तरक्की करते ही जाएंगे। ऐसे ऐसे माध्यमों से आपके घर में आएगा जिनके बारे में आपने कभी सोचा ही नहीं होगा। जी हां दोस्तों, आप नहीं वह कहावत तो सुनी ही होगी कि जब ऊपर वाला देता है तो छप्पर फाड़ के देता है। तो बस वही स्थिति आपके जीवन में बन जाएगी कि ऊपर वाला स्वयं आपको देने के लिए मन बना लेगा। फिर आप कुछ भी करें या ना करें, आपको धन दौलत मिलेगी, पैसा मिलेगा। जी हां दोस्तों, तो अब आपके मन में भी उत्सुकता जाग रही होगी, ये कौन सी है वह तीन महत्वपूर्ण कार्य जिनको करने मात्र से ही आपका जीवन बदल जाएगा। तो यहां पर हम आपको एक बात स्पष्ट तौर पर बता देंगे कि जो भी होगा वह रातों रात नहीं होगा। आपके कर्मों की शक्ति जितनी प्रबल होगी, आपकी आस्था, आपका विश्वास जितना प्रबल हो, आपकी उपलब्धियां उतनी ही जल्दी आपको हासिल होगी। जी हां दोस्तों, अब इसमें हो सकता है कि आपको 10 दिन लगे, एक महीना लगे, 2 महीना लगे या 6 महीने लगे, लेकिन आपकी मनोकामना पूरी होगी। इस बात की हम गारंटी देते हैं। समय अवधि का निश्चित नहीं है, या कम या ज्यादा हो सकती है, लेकिन आपको मनवांछित सफलता प्राप्त होगी, इस बात की गारंटी है। जी हां दोस्तों, आज का यह वीडियो बेहद महत्वपूर्ण है और आज हम आपको एक ऐसा अद्भुत ज्ञान देने जा रहे हैं जिसे प्राप्त करने के बाद हम गारंटी देते हैं कि आपका जीवन 100% बदल जाएगा। ये दोस्तों पहले जैसा आपका जीवन नहीं रहेगा। बस आपको करना इतना है कि इस वीडियो को पूरा देखना है, ध्यान लगाकर देखना है, पूरे मन से देखना है, क्योंकि इस वीडियो में कुछ बातें बहुत ही गहराई से बताई जाएंगी और उन्हें समझने के लिए आपको अपना पूरा ध्यान इस वीडियो की बताई हुई बातों पर रखना बहुत ज़रूरी है। तो यदि आप इस तरह से इस वीडियो को देखेंगे तो आपको बहुत ही अद्भुत ज्ञान सीखने के लिए, जाने के लिए मिलेगा और आप उसे उपयोग करके अपना जीवन बदल पाएंगे। जी हाँ दोस्तों, हमारी शास्त्रों की माने तो आज के समय में हम कलयुग में जी रहे हैं और कलयुग का एक सबसे मूलभूत सिद्धांत यह है, समय कर्म प्रधान है। कर्म प्रधान विश्व करी राखा। इसका मतलब यह है कि इंसान जैसे कर्म करेगा वैसा ही उसका कर्म फल होगा, या यूं कहें कि भाग्य होगा। इंसान अपने कर्मों में बदलाव लेकर आएगा तो निश्चित तौर पर उसका भाग्य भी बदल जाएगा
और उसकी मनोकामना पूर्ति के साधन इंसान के पास स्वयं ही है और भी साधन है।
उसकी इच्छाएं, उसके कर्म और उसके द्वारा की गई मनोकामनाएं। दोस्तों, जैसे जैसे उसके कर्म होते हैं वैसे वैसे कुछ की उपलब्धियां होती हैं। तो इन बातों से हम आपको यह समझाने की कोशिश कर रहे हैं दोस्तों की हम आपको जो बता रहे हैं उन बातों को यदि आप अपने जीवन में शामिल करेंगे तो आप अपने कर्मों में किसी प्रकार का बदलाव कर रहे हैं, और जब आप अपने कर्मों में किसी प्रकार का बदलाव कर रहे हैं तो आपका भाग्य भी निश्चित तौर पर बदल जाएगा। जो पहले से निश्चित था वह नहीं होगा, कुछ न कुछ नया और अद्भुत आपको प्राप्त होगा। जी हां दोस्तों, ये तो बिल्कुल वैसा ही हुआ कि आप किसी पकवान में यदि मीठा डालेंगे तो वह मीठा स्वाद देगा, यदि नमकीन डालेंगे तो वह नमकीन स्वाद देगा, खट्टा डालेंगे तुम्हें खट्टा स्वाद देगा। यही हमारा कर्म का सिद्धांत है कि आप जैसे जैसे कर्म करेंगे वैसे वैसे आपके जीवन के रंग स्वाद बदलते चले जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो की शुरुआत। लेकिन इससे पहले आपसे एक निवेदन है कि कमेंट में पूरे भक्तिभाव के साथ जय मां लक्ष्मी लिखना ना भूलें। दोस्तों, आज का यह वीडियो बहुत ही पवित्र है और बहुत ही अद्भुत ज्ञान से भरपूर है, और हम चाहेंगे कि आप सच्चे मन से मां लक्ष्मी को याद करते हुए कमेंट में जय मां लक्ष्मी एक बार नहीं तीन बार लिखे। दोस्तों, माता की भक्ति और सेवा में किसी प्रकार का कंजूसी या किसी प्रकार का आलस नहीं करना है। आप सच्चे मन से मां लक्ष्मी लिखें तो माता आपके जीवन को बदलेंगे और आपको ऐसी प्रेरणा देंगे कि आप बेहतर से बेहतर जीवन को प्राप्त करने के लिए अपने कर्मों में बदलाव लेकर आएंगे तो आपका जीवन सुंदर होगा। माता आपको आशीर्वाद देंगे। इसी कामना के साथ वीडियो शुरू करने से पहले हम आप सभी से एक महत्वपूर्ण बात करना चाहते हैं कि हम आप सभी के लिए अच्छे से जानकारी के लिए दिन रात मेहनत करते हैं। बहुत छानबीन करने की बात आप सभी के लिए हम बहुत अच्छे अच्छे जानकारियां लेकर आते हैं जो कि आप सभी के जीवन के लिए बहुत ही जरूरी होता है। और दोस्तों, इन सभी के लिए हम आपसे कुछ नहीं चाहते हैं, बस हम इतना चाहते कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे चैनल से जुड़ जाएं, जिनमें आपको एक रुपया भी नहीं लगेगा। बस इतना हमारा आप सभी से हाथ जोड़कर प्रार्थना है, निवेदन है, तो हमारा भावना को जरूर समझिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और आपको बताते हैं कि कौन सी तीन काम को करने मात्र से आपका जीवन बदल जाएगा, आपकी हर मनोकामना पूरी हो जाएगी। जी हां दोस्तों, अब यहां पर आपको ध्यान इस बात का देना है कि हम यहां पैसे कमाने की कोई स्कीम आपको बताने नहीं आए हैं। हम यहां पर चर्चा करने आए हैं कि क्यों जीवन में धन आगमन में रुकावट होती है। यदि आपके जीवन में किसी प्रकार की रुकावट है, बाधा है, तो आप कितने ही प्रयास करिए, आप बड़ी से बड़ी व्यापार कर लीजिए, पैसे की आवक आपके जीवन में नहीं होगी।
सुचारू रूप से पैसा आपके जीवन में नहीं आएगा तो क्यों ऐसी बात है उत्पन्न होती है और क्यों हम अपने जीवन में बदलाव नहीं ला पाते हैं? क्या रुकावटें हैं? इन सब विषयों पर हम चर्चा करने वाले हैं। जी हां दोस्तों, अब आप यहां पर ध्यान से समझिए कि जब हम बात करते हैं पैसे रुपए की धन दौलत की, तो हम असल में बात कर रही हैं उस ऊर्जा की जो कि धन दौलत का कारक बनती है। जी हां दोस्तों, हमारे आसपास एक विशेष प्रकार की ऊर्जा एकत्रित होती है जो कि रुपए पैसे को आकर्षित करती है, सुख समृद्धि को आपकी ओर आकर्षित करती है। अब हम मानकर चलें कि जो कागज के रुपए हैं या फिर जो सिक्के हैं, क्या वे धन दौलत हैं? जी हां दोस्तों, वैसे तो उन्हें हम धन दौलत ही कहेंगे, लेकिन कल को सरकार ने रुपए बदल दिए, कागज की जगह वह प्लास्टिक के रुपए चलाने लगी, तो आप उसे धन दौलत कहेंगे। तो मूलभूत बात यह है यहां पर कि हम जिसे धन दौलत कह रही हैं वह व्यावहारिक तौर पर तो किसी भी प्रकार की दिखाई दे सकती है, जैसे वैश्विक को के रूप में दिखाई देगी या फिर कागज के रूप में दिखाई देगी, ये किसी अन्य प्रकार से दिखाई देगी, लेकिन आध्यात्मिक स्तर पर उसका रूप नहीं बदलता है। आध्यात्मिक स्तर पर उसका रूप एक ऊर्जा है और उस ऊर्जा को हम माता लक्ष्मी के नाम से जानते हैं। ये दोस्तों, अब आप खुद ही सोचकर देखिए कि जब आप कहते हैं कि माता लक्ष्मी, तो क्या आपके मन में रुपए पैसे की गाड़ियां आती हैं? क्योंकि किसी देश में आर एस टू पैसे कागज के चल रहे हैं और किसी अन्य देश में किसी अन्य धातु के चल रहे हैं, तो ऐसे आप माता लक्ष्मी का आकलन यदि कर रहे हैं तो यह गलत आकलन हो रहा है। दोस्तों, इस तरह आप माता लक्ष्मी को प्रसन्न कभी नहीं कर पाएंगे। जब आप माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने की बात कर रही होते हैं तो असल में आप उस ऊर्जा को अपनी ओर आकर्षित करने की बात कर रहे हैं, जिस ऊर्जा के आपके पास आ जाने से, घनीभूत हो जाने से रुपए कैसे की आवक बढ़ती है। फिर वह रुपया किसी भी रूप में आपके पास आ सकता है, सोने चांदी के रूप में आपके पास आ सकता है, कागज की गाड़ियों के रूप में या फिर सिक्कों के रूप में किसी भी प्रकार से आ सकता है। जी हां दोस्तों, अब आप समझिए कि जब आपके साथ स्वयं माता लक्ष्मी रहेंगे, आपके घर में बात करेंगे, तो धन दौलत आपके जीवन में आएगी ही आएगी। यहां पर आप समझिए कि हम जब माता लक्ष्मी की बात कर रहे हैं तो हम किसी स्त्री की बात नहीं कर रहे हैं, किसी स्त्री स्वरूप की बात नहीं कर रहे हैं। हम आध्यात्मिक तौर पर एक विशेष प्रकार की ऊर्जा की बात कर रहे हैं, जैसे कि हम अपने पिछले कई बीड इसमें आपको बता चुके हैं कि जब हम भगवान की बात करते हैं तो असल में हम इसी इंसान स्वरूप, मूर्ति स्वरूप की बात नहीं कर रहे, हम ऊर्जा की बात कर रहे हैं जो कि पूर्ण रूप से सकारात्मक है और जीवन में कल्याणकारी होती है। वही भगवान का स्वरूप है। वैसे ही कुछ विशेष प्रकार की ऊर्जाएं होती हैं जो जीवन में धन दौलत की कारक बनती हैं। उन ऊर्जाओं को हम माता लक्ष्मी का स्वरूप कह सकते हैं।
जी हां दोस्तों, तो अब हो सकता है कि कुछ लोगों को यहां पर हमारी बात समझ में नहीं आई हो कि क्या बात कर रहे हैं। हम ऊर्जा की बात कर रहे हैं, तो आप एक उदाहरण से समझने दोस्तों की दो दोस्त हैं। एक दोस्त ने चाय की दुकान खोली, दूसरे दोस्त ने भी चाय की दुकान खोली। आपने कभी देखा होगा कि चाय की दुकान खोलने वाले कुछ लोग तो करोड़ों में पहुंच जाते हैं, बड़ी-बड़ी व्यापार कर लेते हैं, लेकिन कुछ लोग जीवन भर चाय ही भेजते रहते हैं और थोड़े-थोड़े रुपयों के जुगाड़ में ही जीवन बिता देते हैं। ऐसा क्यों होता है दोस्तों? काम तो एक जैसे ही हैं, दोनों ने एक जैसी मेहनत की, ऐसा व्यापार किया। एक व्यक्ति के साथ माता लक्ष्मी का ऊर्जा स्वरूप मौजूद था, या यूं कहे कि माता लक्ष्मी की उसके ऊपर कृपा थी और दूसरे इंसान के ऊपर कृपा नहीं थी, तो एक जैसी कम होने के बावजूद भी दोनों लोगों की अलग-अलग भाग्यफल हुए और दोनों ने अलग-अलग जीवन यापन किया। यह होता है जब आप ऊर्जाओं को अपनी ओर आकर्षित करने के विज्ञान को समझ जाते हैं, फिर आपका जीवन कैसे बदलता है। आपकी उसी मेहनत से आपको कई गुना ज्यादा फल प्राप्त होने लगते हैं और आप कहते हैं कि आपको भगवान का आशीर्वाद मिला, आप अमीर हो गए और आपको देखकर दुनिया वाले लोग बोलेंगे कि आप भाग्यशाली हैं। जी हां दोस्तों, इतनी सारी बातें हमें आपको समझाने के पीछे मतलब यह है कि आप वास्तविक तौर पर धन दौलत को किस तरह देखते हैं। अपने इस नजरिए को आप सुनाइए। यदि आप धन दौलत को रुपए पैसे से आकलन करते हैं, आप उसके आधे अधूरे स्वरूप को ही जानते हैं। जी हां दोस्तों, जब भी हम दीपावली पर माता लक्ष्मी की पूजा आराधना करते हैं तो हम वहां पर रुपए पैसे की पूजा आराधना नहीं कर रहे। ये दो लोगों ने अब शुरू कर दिया है। कुछ दिनों से जो अज्ञान है, जो मूर्ख हैं, उन्होंने रुपए पैसे की पूजा करना शुरू कर दिया है। लेकिन असल में वहां पर माता लक्ष्मी की पूजा होती है, जो कि माता लक्ष्मी शुद्ध ऊर्जा का स्वरूप है, देवी स्वरूप है और धन दौलत की कारक है। माता लक्ष्मी के आपके पास होने से आपके पास धन दौलत आएगी। धन दौलत माता लक्ष्मी नहीं है। दोस्तों, ये बात आप अपने दिमाग में बैठा लीजिए। जब तक माता लक्ष्मी का आशीर्वाद नहीं होगा तब तक धन दौलत आपके पास नहीं आई की उम्मीद है। आप यहां तक सारी बातें समझ चुके होंगे। अब आपको करनी है तीन काम अपने जीवन में, जिनसे आप माता लक्ष्मी को अपने जीवन में आकर्षित कर पाएंगे। और जब आपके जीवन में माता लक्ष्मी स्वयं आ जाएगी, यानी शुद्ध सकारात्मक ऊर्जा आपके जीवन में आ जाएगी, तो फिर धन दौलत पीछे भी चली आएगी। या दोस्त, हो सकता है कि यहां पर कुछ लोगों को बात समझ में नहीं आई हो, तो आप वीडियो को दोबारा देखें और पूरे वीडियो को समझने का प्रयास करें।
दोस्तों, कुछ बातें बहुत गहरी होती हैं, उन्हें समझना बहुत जरूरी होता है। यदि आप ऊपर ऊपर का ज्ञान लेते रहेंगे तो आप उस बात की गहराई को कभी नहीं समझ पाएंगे। फिर आपके प्रयास आपको कभी कामयाब नहीं बना सकते, बस आपका जीवन यापन होता रहेगा। यह दोस्तों तो बात करते हैं
उन तीन काम होती तो सबसे पहला काम, और वह यह है कि आप ब्रह्म मुहूर्त में जागना है। जी हां दोस्तों, ध्यान से सुनना है कि आपको करना क्या है। अब ब्रह्म मुहूर्त वह नहीं है जो न्यूज़पेपर में आ जाता है या फिर आपको किसी भी कैलेंडर में देखने को मिल जाता है। ब्रह्म मुहूर्त है जो हमारे शास्त्रों में वर्णित है और उस ब्रह्म मुहूर्त का समय होता है सुबह के तीन बजकर बीस मिनट से तीन बजकर पांच मिनट तक का वह ब्रह्म मुहूर्त का समय होता है। अब ऐसा क्यों है? क्योंकि रात्रि के समय माया स्वरूप जो ईश्वर ने माया बनाई है, ऐसा शास्त्रों में वर्णित है। दोस्तों की रात्रि के समय माया सोई रहती है और सुबह यानी ब्रह्म मुहूर्त के समय माया की नींद बहुत गहरी होती है। अब ऐसे में होता यह है कि जब माया सो जाती है तो दैवीय शक्तियां बहुत प्रबल होती हैं, इतनी शक्तिशाली होती हैं कि आप उस समय जो भी क्रिया करेंगे आपको सफलता प्राप्त होगी। आपने देखा होगा कि योगी यानी और बड़ी बड़ी देवी साधना करने वाले लोग रात में ही साधनाएं करते हैं, दिन में नहीं करते हैं, क्योंकि रात में माया सोई रहती है। उस समय दैवीय शक्तियों को जागृत करना बहुत आसान होता है और उन्हें अपने पक्ष में करना, उन्हें खुश करना बहुत आसान होता है। तो ब्रह्म मुहूर्त कब है? सर्वोत्तम समय है। उस समय आप जो चाहे वह कर सकते हैं। तो आपको करना क्या है, ध्यान से समझना है। आपको सबसे पहले ब्रह्म मुहूर्त में जाकर स्नान ध्यान करना है, ईश्वर का नाम लेना है और फिर आपकी जो भी मनोकामना है, जैसे कि आपको बड़ा व्यापार बनाना है, बड़ा अधिकारी बनना है या बहुत बड़ी नौकरी को हासिल करना है, जो भी आपकी मनोकामना है, उस मनोकामना को आपको कम से कम 108 बार बोलना है। जैसे हम माला फेरते हैं बिल्कुल उसी प्रकार से, और धीमे धीमे बोलना है, मन में बोलना है, एकांत में बैठकर बोल रहा है, कोई आपको देख ना पाए। देखा दोस्तों, 108 बार आपको बोलना है। अब इसका क्या प्रमाण है कि यह सत्य होगा? दोस्तों, हमारे शास्त्रों में यह वर्णन है कि ब्रह्म मुहूर्त में सप्त आशी धरती लोक के भ्रमण पर आते हैं और धरती लोक के वासियों को यह आशीर्वाद देते हैं कि जो जिस काम में लिप्त है वह उस काम में उन्नति प्राप्त करेगा। जी हां दोस्तों, ऐसे में यदि आप अपनी मनोकामना की चर्चा कर रहे हैं, बात कर रही है, मनोकामना के बारे में सोच रहे हैं, तो आपको आशीर्वाद प्राप्त हो जाएगा कि आपकी मनोकामना पूर्ण होगी, जल्द से जल्द पूर्ण होगी। दोस्तों, हम आपको लिखकर देते हैं, आप केवल 21 दिनों तक इस कार्य को करके देखिए। कठिन अवश्य है दोस्तों, हो सकता है जागने में आपको समस्या हो, कार्य खंडित नहीं होना चाहिए। एक यह भी एक प्रकार की साधना है। दोस्तों, आप केवल 21 दिनों तक इस कार्य को करिए। 21 दिनों के अंदर अंदर आपकी मनोकामना पूरी हो जाएगी। यह दोस्तों सब मनोकामना आपकी वास्तविक होनी चाहिए, काल्पनिक हवाई मनोकामनाएं नहीं करनी है।
दोस्तों, याद रखना है, आप सोचें कि हम रिलायंस जियो कंपनी के मालिक बन जाए या फिर रातों रात अरबपति बन जाए, ऐसा नहीं होगा। मनोकामनाएं वास्तविक होनी चाहिए, आपके जीवन में जुड़ी हुई होनी चाहिए। दोस्तों, यदि आप आज दस हजार कमाते हैं तो इतना आप सोच सकते हैं कि आपकी कमाई एक लाख हो गई है। जी हां दोस्तों, ऐसा विचार करें कि हमारी कमाई एक लाख हो चुकी है, एक लाख हो चुकी है, एक लाख हो चुकी है। इस प्रकार से आपको कामना करनी है और आप देखेंगे कि आपकी मनोकामना पूर्ण हो जाएगी। यदि आपके ऊपर कर्जा बहुत अधिक है तो आप ऐसी चर्चा करेंगे कि हमारा कर्जा चुप दिया है, हमारा कर्जा चूक गया है, समाप्त हो गया है, हमने अपना कर्ज आसमा, इस प्रकार से बोलना है। बस आपको इतना करना है दोस्तों, आप देखेंगे चमत्कार हो जाएगा। जी हां दोस्तों, हमारे शास्त्रों में तो ब्रह्म मुहूर्त में मांगी गई इच्छाओं को पूर्ति के विषय में बहुत बड़ी बड़ी बातें बोली गई हैं। ऐसा भी बोला गया है कि ब्रह्म मुहूर्त में यदि इंसान किसी बात को बोलता है तो वह सौ प्रतिशत सत्य हो जाती है, क्योंकि उस समय इंसान की जुबान पर सरस्वती का वास होता है। जी हां, तो यह तो हुआ पहला कार्य जो आपको 21 दिन का करना है। निश्चित तौर पर आपकी मनोकामना पूरी होगी, हम गारंटी देते हैं। आप इस कार्य को करिए, फिर होने वाले परिणाम के बारे में हमें कमेंट करके अवश्य सकारात्मक कमेंट ही मिलेगा। हमें इस बात का पूरा विश्वास है। जी हां दोस्तों, अब बात करते हैं दूसरे कार्य की। तो दोस्तों, एक नंबर होता है जिसे हम कहते हैं सेवन जीरो एट, यानी सेवन जीरो एट। अब इस नंबर का प्रयोग आप कैसे कर सकते हैं? दोस्तों, हमारे शास्त्रों में और ज्योतिष शास्त्र में भी इस बात का वर्णन है कि हर एक नंबर की एक विशेष ऊर्जा होती है जिसे हम ग्रह की ऊर्जा से जोड़कर बताते हैं। जैसे एक नंबर की ऊर्जा सूर्य से जुड़ी होती है, आठ नंबर की ऊर्जा शनि से जुड़ी होती है। उसी प्रकार से सेवन जीरो एट यानी सात सौ आठ की मिली जुली ऊर्जा धन लक्ष्मी से जुड़ी हुई होती है। जी हां दोस्तों, तो आप बहुत ही चतुराई के साथ सात सौ आठ इस नंबर का प्रयोग कर सकते हैं। आपको करना इतना है कि जब भी आप अपना खर्चा करें, यानी अपने रुपए किसी को दें या किसी भी प्रकार का खर्चा करें, कुछ सामान खरीदें, कुछ भी करें, तो जब भी आप रुपए दें, चाहे भले ही आप मोबाइल से ही पेमेंट करें, ऑनलाइन पेमेंट करें, आप अपने मन में इस बात को बोलें सेवन जीरो एट या फिर सात सौ आठ अनंत होकर वापस आना। जी हां दोस्तों, यह एक प्रकार का वादा है या माता लक्ष्मी से एक विशेष प्रकार का निवेदन है। जी हां दोस्तों, जब आप कहीं पर पैसा खर्चा करते हैं तो असल में आप अपनी धन लक्ष्मी की ओर जाते हो या माता लक्ष्मी की ऊर्जा को किसी और को दे रहे होते हैं। जी हां दोस्तों, यह केवल रुपए पैसे का लेन देन नहीं है, यह आपके पास घनीभूत हुई ऊर्जा का लेन देन है। इसीलिए कहा जाता है कि रुपए पैसे का लेन देन एकांत में करना चाहिए, किसी को दिखाकर नहीं करना चाहिए। रुपए पैसे किसी को दिखाने नहीं चाहिए, उन्हें छुपाकर रखने चाहिए, क्योंकि यह एक ऐसी ऊर्जा है जो बड़ी मुश्किल से घनीभूत होती है। दोस्तों, बड़ी मुश्किल से इकट्ठी होती है। हमारे आसपास बहुत ही सकारात्मक प्रयासों के बाद तो ऐसे में यदि हम अपने आचरण गलत कर ले, उड़ जाती तब तक होकर फैल जाती है। फिर हम कहते हैं कि पैसा पता नहीं कहां चला गया। तो आपको करना है यह है कि जब भी आप किसी को पैसा देंगे तो आपको अपने मन में बोलना है 708 अनंत होकर वापस आना। तो आप देखेंगे कि जो भी आप खर्चा कर रहे हैं वह बिल्कुल सही जगह पर खर्चा हो रहा है, यानी बिल्कुल भी फिजूल खर्ची नहीं होगी। दूसरा कि आप जो भी पैसा खर्चा, अरे आप देखेंगे कि कुछ ही समय में आपको पैसा वापस भी मिलने लगेगा। ये दोस्तों, आपने दस हजार खर्चा किए, आप देखेंगे कुछ ही समय में एक हजार के दस हजार हो सकता, एक लाख आपको वापस मिले आपके फायदे के तौर पर, ये किसी अन्य प्रकार के लाभ के तौर पर। जी हां दोस्तों, अब बात करते हैं तीसरे कार्य की ओर, सबसे महत्वपूर्ण कार्य। दोस्तों, इन सब कार्यों से ज्यादा महत्वपूर्ण है यह कार्य है। तीसरा कार्य से आपको अवश्य करना होगा और हम गारंटी देते हैं कि इस कार्य को आपने अब तक कभी नहीं किया है, क्योंकि आपने किया होता तो आपका जीवन बदल गया होता। और वह कार्य है आभार प्रकट करना। दोस्तों, यह क्या है आप समझिए। आप अपने जीवन में जो भी कार्य कर रहे हैं, बदले में आपको जो भी परिणाम प्राप्त हो रहे हैं, उन परिणामों के लिए आप अपने ईश्वर का आभार व्यक्त करें, भांड का आभार व्यक्त करें कि आपको जो मिला उसके लिए हे भगवान आपका धन्यवाद। दोस्तों, अब हो सकता है कि किसी इंसान को दुख तकलीफ है, हासिल हो रही हो, तो आप भगवान से कहे कि हे भगवान, हम जानते हैं कि आप हमारा अनर्थ कभी नहीं कर सकते हैं, इस बुराई में भी कुछ ना कुछ अच्छाई अवश्य छुपी होगी, शायद हम देख नहीं पा रहे हैं, तो इस बुराई के लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद। जी हां दोस्तों, आप ऐसा बोलिए। इसके बाद जब आप अपने कार्यस्थल पर जाइए काम करने के लिए, तो ईश्वर से कहिए कि हे भगवान, हम अपने कार्य पर जा रहे हैं, अब जो भी कार्य हम करेंगे वह आपकी पूजा मानकर करेंगे। ये दोस्तों, अंग्रेजी में एक कहावत भी है, और किस वर्ष यानी कार्य ही पूजा है, तो आप अपने मन में इस प्रकार के विचार लेकर आइए कि हे प्रभु, हम जो कार्य करने जा रहे हैं उसे हम आपकी पूजा समझकर कर रहे हैं, और अब इस कार्य के जो भी परिणाम प्राप्त होंगे उसे हम आपका प्रसाद समझकर अपने पास रख लेंगे, ग्रहण कर लेंगे। चाहे भी परिणाम अच्छे हों या बुरे हों, हमें इससे कोई फर्क नहीं पड़ता।
हमारे लिए वह आपका एक प्रसाद है। यह दोस्तों, आप इस भाव के साथ घर से बाहर निकलिए, आप इस भाव को अपने मन में लाइए। जो भी ईश्वर आपको दे रहे हैं उसके लिए ईश्वर का धन्यवाद दीजिए, बहुत ज्यादा दीजिए, जितना दे सकते हैं दीजिए। सकारात्मक रहिए, कभी रोना मत रोइए अपनी तकलीफ हो का, अपने दुखों का, अपनी परेशानियों का, क्योंकि आज की परेशानी ईश्वर ने जो आपको दी है वह कल की बहुत बड़ी सुविधा बनने जा रही है। हम इतने बुद्धिमान नहीं कि हम ईश्वर के द्वारा लिए गए फैसलों को समझ सके। दोस्तों, हम अभी इतने प्रकांड विद्वान नहीं हुए, इतनी बुद्धिमान नहीं हुए हैं, हम तो तुच्छ मानव हैं। ईश्वर जिसने इस ब्रह्मांड की रचना की है, हम उसके मन के भावों को कभी नहीं समझ सकते हैं। तो हमें जो भी दिखाई देता है हम बस उसी पर चिल्लाने लगते हैं, उसी पर अपनी भावनाएं व्यक्त करने लगते हैं। लेकिन दूरगामी परिणाम जब अच्छे निकलते हैं तो हम शौक जाते हैं कि बहुत अच्छा हुआ, भगवान आपने हमें तकलीफ है कि अगर आप ना तकलीफ है देते आज हम इस पोजीशन पर नहीं पहुंच पाते। जी हां दोस्तों, बहुत से लोगों को हमने ऐसा कहता सुना है। तो जो भी भगवान आपको दे रहे हैं आप बस बदले में धन्यवाद दीजिए, हे प्रभु धन्यवाद। ये दोस्तों ऋग्वेद में बहुत ही सुंदर बताया है। प्रसाद जी बना, यानी कि वह जीवन जो प्रसाद के रूप में उपयोग किया गया है, उपभोग किया गया है, वही सर्वोत्तम जीवन होता है। जिन दोस्तों, हो सकता है वीडियो में बताई गई बातें आपको थोड़ी सी अजीब लगी हों, लीक से हटकर हूं, लेकिन दोस्तों हम आपको गारंटी देते हैं कि यह बातें हंड्रेड परसेंट कार्य करती हैं। आप इन बातों को कुछ दिनों तक अपने जीवन में लागू करके देखिए, फिर आप चमत्कार देखिए। एक छोटी सी बात जाते जाते आपको और बता दें कि आपको इस संसार से या भगवान से जो भी कुछ चाहिए आप बस वही इस संसार को दीजिए। सबसे पहले आप देना शुरू करिए। दोस्तों, आपको सम्मान चाहिए तो आप सबको सम्मान दीजिए, छोटे बड़े सबको सम्मान दो, आप किसी में भेद मत करो। आपको यदि भीम चाहिए तो आप सबको प्रेम दो, छोटे बड़े का किसी का भेद नहीं, अपने पराये का किसी का भेद मत करो। दोस्तों सबको प्रेम करो। और यदि आपको धन दौलत चाहिए तो हम दोस्तों आपको कह रही हैं कि जो भी आपको जरूरतमंद कहीं पर भी दिखाई दे जाए उसकी मदद कर दो, उसे पैसे दे दो। मुझे दोस्तों कोई बुराई नहीं है इसमें। आप किसी गरीब को सौ रुपए देकर देखिए और दस दिनों तक इंतजार करिए, आपको सौ रुपए की जगह हजार रुपए का या दस हजार का प्रॉफिट होगा, फायदा होगा, और ऐसी जगह से होगा जिसकी आपको उम्मीद ना थी।
यहां तक कि अब आपका बिजनेस व्यापार में भी बड़ी बड़ी खुशखबरी मिलेंगे। जी हां दोस्तों, आज से अब आपकी जीवन में आपका कोई रुका काम पूरा हो सकता है। कोई भी फैसला लेते समय अपने दिल की आवाज सुने, आपकी अंतरात्मा आपको सही रास्ते पर बढ़ने की प्रेरणा देगी। घर में अनुशासित माहौल रहेगा, बच्चे भी अपनी पढ़ाई पर
एकाग्रचित्त रहेंगे। व्यर्थ की गतिविधियों में समय नष्ट ना करें और नकारात्मक प्रवृत्ति के लोगों से भी दूरी बनाकर रखें, वरना आपके मान सम्मान पर भी आंच आ सकती है। किसी भी बाहरी गतिविधि अभी कोई लाभ नहीं होने वाला है। व्यावसायिक कार्य प्रणाली में परिवर्तन लाने से बेहतरीन परिणाम सामने आएंगे। फोन या इंटरनेट के जरिए बिजनेस की महत्वपूर्ण जानकारी मिलेगी। महिला वर्ग अपने व्यवसाय के प्रति विशेष रूप से जागरूक रहेंगी। ग्रह स्थिति अनुकूल है। व्यस्तता के बावजूद मित्रों तथा रिश्तेदारों के साथ संपर्क में रहेंगे। अपने जीवन से जुड़ी कई समस्याओं का हल आप स्वयं ही निकालने का प्रयास करेंगे और काफी हद तक सफल भी होंगे। मित्रों के साथ सामूहिक यात्रा का प्लान भी बन सकता है। योजनाबद्ध और एकाग्रचित रहने से रुके हुए कार्यों में गति आएगी। पिछले कुछ समय से चल रही किसी समस्या का भी समाधान मिलेगा। जो लोग आपके खिलाफ थे आज वही आपके पक्ष में आएंगे। घर में मेहमानों की आवाजाही से खुशनुमा माहौल बनेगा। काफी समय से रुके हुए कुछ कार्यों में आज गति आएगी। दिन की शुरुआत में ही अपने महत्वपूर्ण काम संबंधी योजनाएं बना ले। आपके काम बेहतरीन तरीके से बनते जाएंगे। संतान की तरफ से भी चल रही किसी समस्या का समाधान मिलेगा। व्यस्त दिनचर्या में कुछ बदलाव आने से मानसिक सुकून रहेगा। युवाओं को अपने किसी सराहनीय कार्य की वजह से तारीफ मिलेगी। दिन कुछ मिले जुले प्रभाव वाला रहेगा। आज आप जिस काम को करने की ठान लेंगे उसे पूरा करके ही दम लेंगे। धार्मिक तथा आध्यात्मिक गतिविधियों में कुछ समय व्यतीत करने से बहुत ही सकारात्मक महसूस करेंगे। कोई नजदीकी यात्रा भी संभव है। सभी कार्य व्यवस्थित रूप से होते जाएंगे। अगर किसी भी तरह का कोई विवाद चल रहा है तो समय रहते सुलझ भी जाएगा। विद्यार्थियों की अपनी किसी विषय को लेकर चल रही समस्या दूर होगी। ग्रह स्थिति आपके भाग्य को और अधिक प्रबल कर रही है। किसी दीर्घकालीन लक्ष्य को हासिल करने का उत्तम समय आ रहा है। कुछ समय अपनी रुचि संबंधी कार्यों में भी जरूर व्यतीत करें। इससे आपको सुकून मिलेगा और एकाग्रता बढ़ेगी। बिजनेस में बेहतर ऑर्डर मिलने की संभावना है। साथ ही कार्यप्रणाली में उचित गति भी आएगी। किसी सहयोगी का नकारात्मक रवैया मुश्किल भी पैदा कर सकता है। सरकारी सेवारत लोगों को अतिरिक्त कार्यभार संभालना पड़ेगा। अनजान लोगों पर भरोसा ना करें। भावनाओं में बहकर कुछ गलत निर्णय भी हो सकते हैं। व्यवसाय में पिछले कुछ समय से बनाई गई योजनाएं फलीभूत होंगी और उसके बेहतर नतीजे भी मिलेंगे, लेकिन दूसरों की सलाह पर आंख मूंद करके भरोसा विश्वास न करें।
ऑफिस का माहौल सुकून भरा बना रहेगा। कारोबार में नई योजनाएं बनेंगी। अपनी फाइल या पेपर व्यवस्थित रखें। कोर्ट केस संबंधी काम रुके रहेंगे। शेयर बाजार, कमोडिटी में सोच समझकर निवेश करना जरूरी है। ऑनफिशियल गतिविधियां व्यवस्थित रहेंगी। किसी निकट संबंधी के साथ व्यक्तिगत मामलों को लेकर वाद विवाद बढ़ सकता है। रुपए पैसे संबंधी लेन देन करते समय लापरवाही ना करें, धैर्य बनाकर रखें। आलस और सुस्ती जैसी आदतों पर काबू रखें। वक्त के अनुसार खुद में भी बदलाव लाना जरूरी है। बिजनेस संबंधी रुका काम पूरा होगा। दूर दराज के क्षेत्रों से महत्वपूर्ण आर्डर मिलने की संभावना है और आपको अपनी मेहनत के उचित परिणाम भी हासिल होंगे। वीडियो में बताई गई बातें आपको समझ में आई होंगी। आप इन बातों का उपयोग करके अपने जीवन में बड़े बदलाव लेकर आ पाएंगे। यह दोस्तों, यदि आपके मन में किसी प्रकार का कोई प्रश्न है, आप कमेंट करके पूछें। आपके मन में जो भी विचार हैं आप कमेंट करके हमें बताएं। हम आपके सभी प्रश्नों के जवाब देंगे और आपकी समस्याओं के समाधान करने की पूरी कोशिश करेंगे। इसी के साथ आज के इस वीडियो को विराम देते हैं। कमेंट में पूरे भक्ति भाव के साथ जय मां लक्ष्मी लिखना ना भूलें। माता का प्रेम और आशीर्वाद आपको प्राप्त होगा। मिलते हैं अगले ज्ञानवर्धक वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय माता दी।